और दोस्तों, आज हम बनाए हैं golden thread fin bream fish fry. ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इस fish का नाम जो है ना, बहुत ही यूनिक है। बहुत का इसका नाम नहीं पता है तो हम आपको बता दें, ये गोल्डन थ्रेड फिन ब्रिम है। तो आप लोग इस fish को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप देख सकते हैं कि कितना इसका अच्छा कलर आया है। इसका देखिए, आप टेक्सचर देखिए, एकदम परफेक्ट बना है। तो आप लोग भी इसको इसी तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Amrendra kitchen में। तो देर किस बात की, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हमारा चैनल आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बेल का बटन जरूर दबाइए जिससे आने वाले वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो को चालू करते हैं। तो यहाँ पे हम जो fish लिए हैं उसको इस तरह से हम क्लीन करवा लिए हैं। हम रूम पे नहीं क्लीन किए हैं, जहाँ से हम लिए हैं उसी काउंटर पे वहीं से हम उसको क्लीन करवाए। तो देखिए, कटिंग करने का ये तरीका होता है। आप अगर उसे रूम पे कट कर रहे हैं तो आप इस तरह से उसको कट कर सकते हैं। ये कट करना बहुत ही आसान है, लेकिन हम वहीं पे मार्केट में इसको कट करवा लिए थे। रूम पे इसको कट करवाने का झंझट नहीं है। तो चलिए इस तरह से आप इसको अच्छे तरह से कटिंग करवा के, और सारे मछली का लगभग जो इस साइज़ का रहता है ना, सबको इसी तरह से कटिंग किया जाता है। जो फ्राई अगर पूरा करना है आपको तो इस तरह से कट लगवा के उसको अंदर का जो भी गंदगी रहता है उसको केवल निकालना है और इस तरह से कट लगवाना है। तो देखिए, हम मछली को अच्छे तरह से क्लीन कर लिए हैं और उसको पानी जो है ना आपको निकल जाना चाहिए पूरा। तो देखिए, इस तरह से कट लगाना बहुत ही ज़रूरी है। इसका बेनिफिट क्या होता है, इसमें जब हम मसाला ऐड लगाएंगे ना तो पूरे अच्छे तरह से मसाला अंदर तक उसका फ्लेवर जाएगा और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए अब हम मसाला की तैयारी कर लेते हैं। तो मसाला के लिए एक हम बाउल ले लिए हैं जिसमें मसाले को मिक्स करेंगे। तो उसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर यूज कर रहे हैं, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर यूज कर रहे हैं, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। और वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो और इसके बाद हम यहाँ पे जीरा पाउडर जो है सो वन फोर्थ यूज कर रहे हैं, इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पे काली मिर्च पाउडर वन फोर्थ चम्मच यूज कर रहे हैं और स्वाद अनुसार यहाँ पे हम नमक यूज कर रहे हैं। काली मिर्च से हमारा तीखापन जो है सब अच्छा सा आता है। दो दो से तीन चम्मच आप यहाँ पे लेमन का जूस यूज कीजिएगा, नींबू का रस, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ पे हम दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल यूज कर रहे हैं। इससे कलर का शाइनिंग जो है ना उस पर fish पे कलर बहुत ही अच्छा आएगा, शाइनिंग बरकरार रहेगा। और यहाँ पे हम दो चम्मच से तीन चम्मच इसमें पानी में इसमें ऐड कर रहे हैं। आप थोड़ा बहुत घटा बढ़ा सकते हैं, आपको जितना ज़्यादा मसाला का थिकनेस चाहिए। तो चलिए इन सभी को अच्छे तरह से हम मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए आप मसाला ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा, पतला ज़्यादा कीजिएगा ना तो फिर अच्छे से अंदर तक वो फ्लेवर उसका नहीं जा पाएगा। तो आप इसी तरह से रखिएगा। और चलिए हम मसाला हमारा रेडी हो गया, तो fish पे हम उसका कोटिंग कर देते हैं। तो देखिए इस तरह से हमें मसाला जो है ना उसके गैप जितना भी हम कट लगवाए हैं ना उसके अंदर तक पूरा जाना चाहिए। उससे क्या होगा, फ्लेवर जब अंदर तक जाएगा ना, जब तेल के अंदर जाता है तो उसका टेस्ट जो है सो बहुत ही अच्छा आता है। तेल के अंदर उसका मसाला अच्छे तरह से पकेगा और टेस्ट जो है इसका बहुत ही अच्छा आएगा। तो इस तरह से आपको पूरे में अच्छी तरह से उसका कोटिंग करना है। आ, इसके अंदर पेट जो है ना अंदर सुराग नहीं होता है, होल नहीं होता है, तो आप साइड में थोड़ा सा उसमें लगा सकते हैं। और ऊपर से अच्छे तरह से उसका कोट कीजिएगा, थोड़ा मोटा लेप लगाइएगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि इसका मसाला जो है ना जब तेल में जाएगा तो उसका कुछ मसाला निकल ही जाता है, लेकिन वही तेल के अंदर जो मसाला उसका पकेगा और उसी तेल से जब ये fish पकेगा तो उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इस बचे हुए मसाले से आप उसका ग्रेवी लास्ट में बना सकते हैं अगर आपको ज़रूरत है तो। तो चलिए हमारा fish में अच्छी तरह से कोट हो गया है। अब इसको हम रेस्ट के लिए हम छोड़ देंगे। देखिए मसाला कितना अच्छा से परफेक्ट कोट हुआ है। इसे हमें लगभग ज़्यादा नहीं 10 से 15 मिनट, उससे ज़्यादा नहीं हमें नहीं छोड़ना है, नहीं तो फिर वो पानी छोड़ना स्टार्ट कर देगा। ध्यान रखिए जब मछली में मसाला लगाइएगा तो मछली पूरा ड्राई होना चाहिए, पानी उसका एक भी नहीं बूंद होना चाहिए। तो चलिए हम गैस का फ्लेम ऑन कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम एक पैन ले लिए हैं, उसमें हम सरसों का तेल इसमें हम यूज कर रहे हैं। ज़्यादा नहीं, चार से पाँच चम्मच ही आपको सरसों का तेल यूज करना है, ज़्यादा तेल नहीं रखना है इसमें। तो इसको हम अच्छे तरह से जब तक इसमें धुआँ नहीं आ जाता है तब तक इसको हमें गर्म करना है। जैसे इसमें अच्छा सा धुआँ उठना स्टार्ट हो जाए फिर आप इसमें fish को आप इसमें ऐड कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा अभी जो है सो इसका तेल जो है सो ऊपर छींटा उड़ेगा, तो ध्यानपूर्वक आराम से आप इसमें रखिएगा। तो चलिए ये देखिए fish हमारा कितना अच्छा से तेल में जो है सो फ्राई हो रहा है। तो अभी गैस आप फुल पे ही रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप ध्यान रखिएगा इसको, इसको थोड़ा बहुत चलाते रहना है, उलट पुलट के इसको दोनों साइड इसको पकाना है। हमें बस इतना ही करना है और इसे ज़्यादा जलाना नहीं है, ध्यान रखिएगा। हल्का तो आपको कलर हल्का आएगा उस पर ब्लैक कलर का, जिससे मसाला हमारा अच्छी तरह से पकना चाहिए। तो आप देख सकते हैं जो हमारा एक साइड अच्छे तरह से पक गया है, उसको हम दूसरे साइड हम टर्न कर देते हैं। तो ध्यान से करिए क्योंकि ये fish बहुत ही ज़्यादा नाजुक होता है, बहुत ही सॉफ्ट होता है, ये टूट जाएगा। तो थोड़ा आराम से कीजिएगा। और गैस का फ्लेम आप लो पे नहीं रखिएगा तो तेल जो है सो मछली जो है सो पीना स्टार्ट कर देगा, यानी कि अंदर तक पूरा ऑयली ऑयली हो जाएगा और fish आपको खाने के टाइम पे अच्छा नहीं लगेगा। तो ध्यान रखिएगा गैस का फ्लेम आप हाई पे ही रखिएगा। ऊपर से एक अच्छा सा कलर आ जाता है ना, उसके बाद आप गैस का फ्लेम थोड़ा सा लो करके आप उसको अच्छे से पका सकते हैं। लेकिन मछली ज़्यादा पकाने का टाइम नहीं लगता है मछली पकाने में, ये बहुत ही जल्दी ये मछली हमारा पक जाता है।
तो दोस्तों, जब तक हमारा मछली अच्छे तरह से पक रहा है तब तक हम आपको बता दें कि हमारा एक वीडियो हम इससे पहले डाले हैं चिकन मसाला। वो आप लोग इतना ज़्यादा प्यार दिए हैं, हम आपको अपने शब्दों में हम क्या बताएँ। आप सभी को हम धन्यवाद करते हैं जो आप लोग इतना ज़्यादा प्यार दिए हैं। इसी तरह से आप हमारे वीडियो को देखते रहिए और अच्छे अच्छे रेसिपी का आप लुत्फ़ उठाते रहिए। तो दोस्तों, अगर हमारा चैनल अगर आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों को शेयर करना नहीं भूलिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। तो चलिए, हमारा fish जो है सो अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, तो हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो चलिए, हमें ज़्यादा देर नहीं लगा मछली पकाने में, लगभग आप मैक्सिमम टाइम अगर हमको बता दें तो सात से आठ मिनट में नहीं लगेगा। मैक्सिमम पाँच से सात मिनट, आप उससे ज़्यादा नहीं पकाइएगा क्योंकि मछली को ज़्यादा पकाने की चीज़ नहीं है। आप इसी तेल में अब वो बचे हुए मसाले के साथ आप ग्रेवी बना सकते हैं, लेकिन हमें ज़रूरत नहीं है, हम fish fry बनाए हैं। तो ये देखिए फ्राई होके कितना अच्छा सा इसका देखिए कलर देखिए, इसका बहुत ही अच्छा आया है। तो चलिए इसको हम थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं। तो डेकोरेट करने के लिए हम यहाँ पे थोड़ा सा पुदीना का पत्ता ले लिए हैं। तो आप इस तरह से आ, किसी भी चीज़ के साथ इसको डेकोरेट कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसका टेस्ट जो है सो बहुत ही अच्छा लगता है। ये golden thread fin bream fish जो है ना बहुत ही टेस्टी होता है, तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना अभी, इसका टेक्सचर देखिए, इसका कलर देखिए, इतना अच्छा। वो जो आप सरसों का जो तेल डालें, ये देखिए कलर जो ऊपर से शाइनिंग जो आ रहा है ना, वही सरसों तेल का जो है सो शाइनिंग है ये। आप अगर सरसों तेल नहीं खाते तो आप उसके जगह पे रिफाइन ऑयल का यूज कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आप तेल यूज करते हैं आप उसको यूज कर सकते हैं। इसमें कुछ ऐसा नहीं है जो टेस्ट जो है सो सेम ही रहेगा। वो थोड़ा सा तेल जो और सरसों में यूज करते हैं तो बहुत ही अच्छा बनता है। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा, आपको जो अच्छा लगे आप उसमें ट्राई कीजिएगा। अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ जाकर जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, नहीं तो आने वाला वीडियो आपके पास मिस हो जाएगा। नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा। चलिए पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।